Hello guys, welcome back to update point YouTube channel, myself Pankaj. और आज मैं फिर से आपके लिए लेके आया हूँ Uttarakhand weekly current affairs का नेक्स्ट लेक्चर, जो कि आपकी आने वाले एग्जाम्स में काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। अगर किसी को भी हमारे पुराने लेक्चर्स देखने हैं या उनकी पीडीएफ डाउनलोड करनी है तो उसका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कौन सा शहर ओडीएफ प्लस प्लस का दर्जा बरकरार रखने वाला पहला राज्य बना है? तो इसका सही आंसर है देहरादून। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे चैंपियंस ऑफ चेंज 2020 का पुरस्कार प्राप्त हुआ है? तो इसका सही आंसर है स्वामी चिदानंद सरस्वती जी को चैंपियंस ऑफ चेंज का पुरस्कार प्राप्त हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, 1980 बैच के किस आईआरएस अधिकारी को चुनाव आयुक्त का अगला चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर है सुशील चंद्रा जी को नेक्स्ट चीफ इलेक्शन कमिश्नर नियुक्त किया गया है। अभी नेक्स्ट की बात हुई तो हमें ये जानना भी जरूरी है कि अभी वर्तमान में यानी प्रेजेंट में ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो ये हैं सुनील अरोड़ा जी। अब हमें बात कर लेते हैं इलेक्शन कमीशन की कि ये कब बना या ये कब अस्तित्व में आया। तो ये आया है 25 जनवरी 1950 को। 25 जनवरी 1950 को ये इलेक्शन कमीशन बना है। और हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली। न्यू दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने अभिनेता सोनू सूद को कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ये किस राज्य सरकार ने किया है? ये किया है पंजाब सरकार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 अप्रैल को पूरे भारत में किस महान व्यक्ति की जयंती मनाई जाती है? तो ये किस महान व्यक्ति की जयंती मनाई जाती है? इसका सही आंसर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की। तो भीमराव अंबेडकर जी की 14 अप्रैल को जयंती पूरे भारत में मनाई जाती है। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल 2021 में आहार क्रांति किस, किसने शुरू करी? तो इसका सही आंसर है हर्षवर्धन जी ने। हर्षवर्धन जी ने आहार क्रांति शुरू करी है और हर्षवर्-, हर्षवर्धन जी ही आ, हमारे हेल्थ मिनिस्टर हैं। हाल ही में बांग्लादेश में लॉन्च किए गए ऐप लिटिल गुरु का उद्देश्य क्या है? तो जो बांग्लादेश में लिटिल गुरु ऐप लॉन्च हुआ है इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है संस्कृत सीखना। अब है नेक्स्ट, किस देश ने हाल ही में विश्व के सबसे ऊंचे रडार स्थल पर 5G सिग्नल बेस खोला है? तो ये किस देश ने खोला है? ये खोला है चीन ने। और कहाँ पे खोला है? ये खोला है तिब्बत बॉर्डर के पास पे, जहाँ पे इसकी ऊंचाई है 5374 मीटर की। तो 5374 मीटर की ऊंचाई पर विश्व के सबसे ऊंचे रडार स्तर पर 5G सिग्नल बेस खोला है किसने? चीन ने। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल के चौदहवें सीजन में कौन सा खिलाड़ी आईपीएल में 350 छक्के लगाने वाला पहला बल्लेबाज बन गया है? तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा रिकॉर्ड है। तो ये बैट्समैन है क्रिस गेल। तो क्रिस गेल जो है इन्हें इन्होंने 350 छक, छक्के लगाने का एक रिकॉर्ड बनाया है। अब है नेक्स्ट, किस देश में हाल ही में विश्व के सबसे सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता लागू हुआ है? सबसे बड़ा मुक्त व्यापार समझौता लागू हुआ है, तो ये किसने किया है? सही आंसर है इसका सिंगापुर ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, हाल ही में किस केंद्र शासित प्रदेश को क्षय रोग यानी कि टीबी की बात हो रही है यहाँ पे, क्षय योग रोग मुक्त घोषित किया गया है? तो ये किया गया है लक्षद्वीप को। और लक्षद्वीप के साथ साथ जम्मू कश्मीर का बड़गाम टाउन बड़गाम टाउन भी टीबी मुक्त हो चुका है। यहाँ पे टीबी की बात हो रही है तो यहाँ पे जानते हैं कि ये कब मनाया जाता है। ये मनाया जाता है 24 मार्च को। 24 मार्च को विश्व भर में वर्ल्ड टीबी डे मनाया जाता है। और यहाँ पे आपको इसकी इस साल की थीम पता होनी चाहिए। तो इस साल की इसकी थीम है द क्लॉक इज़ टिकिंग. तो द क्लॉक इज़ टिकिंग इस बार की इसकी थीम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जलवायु परिवर्तन के लिए कानून कानून लाने वाला पहला देश कौन बन गया है? तो ये कौन बना है? सही आंसर है इसका न्यूजीलैंड। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश ने हाल ही में गगनयान मिशन के लिए सहयोग के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत ने किस देश के साथ किए हैं? ये किए हैं फ्रांस के साथ। और फ्रांस की किस स्पेस एजेंसी के साथ ये करार हुआ है? ये हुआ है सी एन ई एस। तो फ्रांस की ये स्पेस एजेंसी है, ये आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पे इंडियन स्पेस एजेंसी की, इसका नाम है इसरो। ये सब ये आप सभी जानते हैं। इसका हेडक्वार्टर है बेंगलोर में। और अब बात करते हैं कि ये कब बना। ये बना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। तो उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो अस्तित्व में आया है। अब इससे पहले इसका नाम क्या था? इससे पहले इसका नाम था I N C O S P A R, यानी Indian National Committee for Space Research. तो ये इसरो का पहले नाम था। अब आगे बढ़ते हैं। भारत की कौन सी महिला पहलवान 18 वर्ष की उम्र में ओलंपिक खेलों के लिए क्वालिफाई करने वाली देश की सबसे कम उम्र की महिला पहलवान बन गई है? तो ये कौन बनी है? ये बनी है सोनम मलिक। और सोनम मलिक ने हाल ही में एशिया ओलंपिक क्वालिफायर में महिलाओं के लिए बासठ के जी कुश्ती कैटेगरी में सिल्वर मेडल भी जीता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि इन्होंने बासठ के जी कैटेगरी में सिल्वर मेडल भी जीता है। तो गाइज़ ये था आज का लेक्चर। अगर लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, औरों के साथ शेयर कीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो अब सीधे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।